नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं tata tiago के comfort के बारे में। ये गाड़ी कितनी कंफर्टेबल है चलाने के मामले में, बैठने के मामले में या ओवरऑल, वो सारी बातें हम आज की इस वीडियो में करेंगे। हालांकि ये मेरे पास tata tiago का दो हज़ार उन्नीस वेरिएंट है, लेकिन नई गाड़ी में भी अंदर से या comfort वाइज कोई खास चेंज हुए नहीं है। छोटे मोटे जो हल्के फुल्के चेंज हुए हैं वो मैं आपको पूरा वीडियो में टाइम टाइम पर बताता रहूँगा। तो सबसे पहले अगर गाड़ी में comfort की बात आती है तो एक ही चीज़ देखी जाती है, वो गाड़ी की सीट्स। अब गाड़ी की सीट्स बैठने में कैसी हैं अगर मैं आपको बताऊं तो ये ड्राइवर सीट है और ये अभी मेरे हिसाब से एडजस्ट हो रखी है। और सबसे अच्छी बात इस सीट की ये है कि आपको इस सीट में आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं सारे एडजस्टमेंट दिए गए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये अभी फुल हाइट पे है और मेरी हाइट पाँच फुट दो इंच के आसपास है, लेकिन उसके बावजूद मुझे काफ़ी ज़्यादा हेड स्पेस मिल रहा है और साथ में लेग स्पेस भी काफ़ी अच्छा है। एक चीज़ मुझे जो दिक्कत आती है कई बार वो आती है कि जो पुराना क्लच साइड का मेरा पैर है वो यहाँ पर ऐसे अड़ता है। अब हो सकता है वो मेरी आदत के कारण हो या इस गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम हो, बाकी ज़्यादा दिक्कत मुझे उस चीज़ से भी नहीं है। अगली चीज़ मुझे जो दिक्कत आती है वो है कि इसका जो ए पिलर है ये वाला, ये थोड़ा मोटा है, लेकिन चलाते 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 इतनी हैबिट हो चुकी है कि उतनी ज़्यादा दिक्कत आती नहीं है। तो ये तो रही आगे की सीट्स की बात। पैसेंजर को भी ऑब्वियसली कोई दिक्कत आती नहीं है, उसमें भी आगे पीछे एडजस्ट करने का सिस्टम दिया गया है, आप बैक पोर्शन को एडजस्ट कर सकते हैं। और पीछे की सीट पे अगर चलें फटाफट तो तो पीछे की सीट में भी अगर चलें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आ, कुछ मैंने वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पे जिनमें बताते हैं tata tiago में जो थाई सपोर्ट है वो काफ़ी कम है, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा खासा मिल रहा है, कभी कोई दिक्कत नहीं हुई। हालांकि मैं पीछे बैठता नहीं हूँ ज़्यादा, मैं तो भाई पीछे बैठने को तरसता हूँ, लेकिन मिलता नहीं है पीछे बैठने को, घर वाले ज़्यादा समय बैठते हैं और उनके अनुसार कभी कोई दिक्कत आती नहीं है। कैसे भी बढ़िया पैर लंबे करके बैठो, ऊंचा करके बैठो, एक के ऊपर एक रख के बैठो, फैला के बैठो, कभी कोई दिक्कत आई नहीं। अगर हेडरूम की मैं आपको बात करूं तो आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ काफ़ी हेडरूम है और सामने लेग रूम तो आप देख ही सकते हैं। अगर कोई मोटा व्यक्ति हो, थोड़ा सा सीट पीछे भी करेगा तब भी मतलब कितनी पीछे कर लेगा, अच्छा खासा हेडरूम गाड़ी में है। और जो गाड़ी का हेडरेस्ट है पीछे की तरफ, ये एडजस्टेबल भले नहीं है लेकिन ये काफ़ी अच्छी तरीके से प्रैक्टिकल है। सो ये रहा आ, सीट सीट क्वालिटी आपकी tata tiago में। बाकी मैंने इस गाड़ी को लॉन्ग रन में पाँच पाँच सौ किलोमीटर चलाया है। अब पाँच पाँच सौ किलोमीटर चलाने में मुझे क्या दिक्कत आई वो सारी चीज़ें इस बारे में बात करेंगे कि खड़ी गाड़ी बैठने में तो काफ़ी बढ़िया है, चलाते समय कैसी क्या आपको लगती है, तो छोटी छोटी चीज़ें हैं उनके बारे में आपको बताता हूँ।
सो, पहली चीज़ अगर मैं आपको बताऊं तो वो है इस गाड़ी का स्टीयरिंग। स्टीयरिंग अब इस गाड़ी में नए मॉडल में फ्लैट बॉटम आने लग गया है, लेकिन इसकी जो वर्किंग है वो सेम है। सो वर्किंग ये है कि जब गाड़ी खड़ी रहती है तो ये स्टीयरिंग जो घूमता है कम स्पीड में काफ़ी ज़्यादा लाइट रहता है, और जैसे जैसे गाड़ी स्पीड पकड़ती जाती है ये अच्छा खासा वेट पकड़ लेता है, और इस कारण गाड़ी जब हाई स्पीड में चलती है तो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रहती है। मेरे को सौ एक सौ बीस की स्पीड पे भी कभी ज़्यादा ऐसा फील नहीं आया कि गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो रही हो। जैसे कि अल्टो वगैरह मैंने चलाई है, अगर मैं अस्सी के ऊपर जाता हूँ तो ऐसा लगता है भाई अब ये लहरा जाएगी, लेकिन इस गाड़ी में मैंने एक सौ बीस प्लस स्पीड करी है और कभी कोई दिक्कत आई नहीं है। और अगली चीज़ मुझे जो दिक्कत लगती है वो है इस वाले मॉडल में वाइब्रेशन की। सो नई वाली जो tiago है उसमें वाइब्रेशन ऑब्वियसली कम हुए हैं। वो इसलिए कम हुए क्योंकि उसका इंसुलेशन वगैरह और उसमें काफ़ी अच्छा मतलब कि डिज़ाइन वगैरह चेंज करके इंजन को थामने की कोशिश की गई है, और सामने की तरफ बोनेट में पैडिंग वगैरह दी गई है, उससे भी इंसुलेशन कम हो जाता है। सो वाइब्रेशन ओवरऑल अगर इंजन स्टेबल रहेगा तब भी आपको गाड़ी में फील होगी, और नॉइज़ भी इंजन जब थोड़ा सा हाई स्पीड में चलता है तो आती है। लेकिन नॉइज़ से मुझे याद आया कि जब गाड़ी का अगर म्यूजिक सिस्टम चालू हो जाता है उसके बाद आपकी नॉइज़ कहीं नहीं लगती, और छोटी मोटी नॉइज़ अगर गाड़ी में से नहीं आएगी तो कहाँ से आएगी। सो ये भी थोड़ी सी माइंड करने की बात है कि जो लोग बड़ा एकदम शांत सा वातावरण चाहते हैं तो भाई आप टेस्ला ले लो, आप इंजन वाली गाड़ी क्यों चला रहे हो। अगली चीज़ इस गाड़ी की मैं बात करूँ राइडिंग वाइज, comfort wise, तो वो आती है इस गाड़ी के सस्पेंशन। इस गाड़ी में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के सस्पेंशन है, और जब ये गाड़ी खड्डों पे चलती है तो लिटरली फील नहीं होता कि ये एक हैचबैक है, क्योंकि इसे मैंने ऐसी ऐसी जगह पर से चलाया जहाँ पर कि मैं पहले बोलेरो पिकअप ट्रक चलाता था, मतलब कि हमारे यहाँ पर थी, और वो गाड़ी जहाँ पर अड़ जाती थी इस गाड़ी को मैंने वहाँ पर ईजीली निकाल लिया। अब उसका क्या रीज़न है क्या नहीं, इसका अप्रोच एंगल डिप्रोच एंगल जो जो भी होता हो वो सब काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, और सस्पेंशन क्वालिटी अच्छी है। अब खड्डों पर जाएंगे तो आपको गड्ढे तो फील नहीं होंगे, लेकिन एक कमी है इस गाड़ी में, वो है रैटलिंग नॉइज़। अब रैटलिंग नॉइज़ ऐसी चीज़ है कि बहुत ज़्यादा एनोइंग हो जाती है। अब अगर गड्ढों में आप जाते हैं तो रैटलिंग नॉइज़ आपको काफ़ी ज़्यादा सुना सुनाई देगी, और कई कई मामलों में आपको वो डिस्टर्ब भी कर सकती है। तो उसके लिए आपको मैं म्यूज़िक सिस्टम चलाना प्रेफर करता हूँ। तो कंफर्ट के मामले में अगली चीज़ जो निकल के आती है, कोई भी सवाल पूछता है कि भाई इस गाड़ी को कितना लंबा चला सकते हो, मतलब, तो आप लोगों को मैं सीधा सा इस चीज़ का जवाब देना चाहूँगा, भाई गाड़ी की कैपेसिटी तो हज़ारों किलोमीटर जब तक आप में दम है ना तब तक आप इसको चलाओ, गाड़ी अपने आप से कभी बंद नहीं होगी, कभी हीट नहीं होगी। हाँ, बैठे बैठे कोई दिक्कत आती नहीं है। मैंने स्वयं इस गाड़ी को रात रात भर पाँच सौ किलोमीटर चलाया है। विजिबिलिटी वाइज, हेडलाइट वाइज कोई दिक्कत नहीं है। मुझे कभी ऐसा फील नहीं हुआ इस गाड़ी में कि कुछ हेडलाइट अपग्रेड करवानी चाहिए, रात के समय इसकी विजिबिलिटी कम है, या फिर सीट थोड़ा सा कुशन बढ़वाना चाहिए, या कुछ इस तरीके की एक्स्ट्रा चीज़ें कभी कुछ लगाने की आवश्यकता नहीं हुई। सो एक चीज़ तो लंबा चलाने में आपका ड्राइवर के ऊपर डिपेंड है पूरा कि वो कितना चला सकता है, और दूसरी चीज़ गाड़ी अपनी तरफ से काफ़ी अच्छी कंफर्ट देती है और मुझे कोई दिक्कत नहीं। हालांकि जो लेफ़्ट वाला जो राइट वाला सॉरी राइट वाला जो पैर है वो कभी-कभी दर्द करने लगता है। अब वो चलाने की हैबिट के ऊपर है, क्योंकि मुझे उतनी ज़्यादा हैबिट नहीं है, फिर भी पाँच सौ किलोमीटर काफ़ी ज़्यादा कहलाता है। सो, ये था इसका राइडिंग क्वालिटी। अगली चीज़ इसकी बात करते हैं कि इसका एसी कैसा है। अगर मैं इस गाड़ी की एसी की बात करूं तो एसी का थ्रो काफ़ी अच्छा है और आगे का जो एसी है मतलब पीछे की तरफ इसमें कुछ दिया नहीं है और जनरली इस सेगमेंट में कुछ आता भी नहीं है, लेकिन पीछे तक थ्रो काफ़ी अच्छे से पहुंच जाता है। लेकिन एसी में एक कमी ये है, वो कमी आप खुद अभी महसूस करें थोड़ा सा, कि जब मैं ब्लोवर को हाई स्पीड पर करता हूँ तो ब्लोवर की जो नॉइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा आती है। अब ये थोड़े समय के बाद अपने आप आपके कान अडेप्ट कर लेते हैं, इन नॉइज़ को अपने आप कैंसिल कर देते हैं, लेकिन जो ब्लोवर है अलग अलग स्पीड में नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा करते हैं, जो कि बाकी गाड़ियों में नहीं है। तो ये एक थोड़ी सी कमी लगी मुझे, और बाकी तो मैंने सारी चीज़ें अपनी तरफ से बताने की कोशिश कर ली। काफ़ी अच्छे तरीके से चिल कर देता है कैबिन को गर्मियों के समय में, और हीटर भी इवन काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। सो, दोस्तों ये था tata tiago का मेरा comfort Experience. ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था, हो सकता है अलग अलग वीडियो में अलग अलग यूट्यूबर्स आपको अलग अलग एक्सपीरियंस दें। सो, आपकी मर्जी है, आप जब तक खुद गाड़ी को चलाएंगे नहीं आपका अपना एक्सपीरियंस आएगा नहीं। बाकी उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। मिलेंगे अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।